आज दिनांक 18 अगस्त 2022 को प्राधिकरण की प्रवर्तन टीम द्वारा रामपुर रोड निकट मथुरापुर सीबीगंज बरेली पर संचालित होने वाला रेनॉल्ट कार शोरूम को सीलबंद किया गया तथा पीलीभीत बाईपास रोड पर संचालित पार्क ग्राउंड होटल द्वारा प्रशमन शुल्क के रूप में 20 लाख रुपए जमा किए गए। बरेली विकास प्राधिकरण की प्रवर्तन टीम द्वारा विकास क्षेत्र के अंतर्गत आनंद स्वरूप अग्रवाल द्वारा रामपुर रोड निकट मथुरापुर सीबीगंज बरेली पर रेनॉल्ट कार शोरूम का बिना मानचित्र स्वीकृत कराए संचालन किया जा रहा था, जिसके विरुद्ध प्राधिकरण द्वारा उत्तर प्रदेश नगर योजना एवं विकास अधिनियम की सुसंगत धाराओं के अंतर्गत कार्यवाही करते हुए अवैध शोरूम को सीलबंद किया गया तथा इसके अतिरिक्त पीलीभीत बाईपास रोड पर पार्क ग्राउंड होट, पार्क ग्राउंड होटल का बिना मानचित्र स्वीकृत कराए संचालित किए जाने पर योगेंद्र पाल सिंह द्वारा शमन के मद में बीस लाख रुपए प्राधिकरण में प्रस्तुत किए गए हैं। रोटरी क्लब बरेली साउथ ने आयोजित किया रक्तदान शिविर। आज़ादी के 75 वर्ष पूर्ण होने पर rotary rotary club Bareilly south ने एक विशाल रक्तदान शिविर का आयोजन आईएमए ब्लड बैंक में रोटेरियन कपिल अग्रवाल और रोहित जिंदल के नेतृत्व में लगाया। इस रक्तदान शिविर में कुल सैंतालीस रक्तदाता द्वारा रक्तदान किया गया। कार्यक्रम में कैंट विधायक संजीव अग्रवाल और पूर्व नगर प्रमुख doctor I S Tomar, Ravi Prakash Agarwal विशेष रूप से मौजूद रहे। रक्तदान शिविर को सफल बनाने में शेफाली कौशिक, स्वीटी मित्तल, प्रीति जिंदल, नीलम जायसवाल, मिली अग्रवाल, संगीता अग्रवाल, हिमांशु कौशिक, रोहित जिंदल, राजीव बूबना, डॉक्टर विनोद पागरानी, चरण कमल, पवन जायसवाल, दिनेश गोयल, विमल मेहरोत्रा, अनूप अग्रवाल, योगेश गोयल, राकेश धीरवानी, शिव कुमार काका, राजीव तनेजा, विभोर भरतिया, संजीव खंडेलवाल, राजीव अग्रवाल, पंकज अग्रवाल, संदीप मेहरा, अमरजीत सिंह, अनिल मनोहर, अचल कुमार का सक्रिय सहयोग रहा। बिजली आपूर्ति सुचारू रूप से नहीं हुई तो तीन दिन बाद धरना प्रदर्शन होगा। डॉक्टर रवि नागर। चौराहा नवदिया, ऐठपुर, रफियाबाद, किशनपुर, नंदगांव, खजुआई, श्यामपुर आदि दर्जनों गांवों की बिजली विद्युत आपूर्ति की समस्या को लेकर किसान नेता डॉक्टर रवि नागर ने अधिशासी अभियंता आंवला ओम प्रकाश पाल को ज्ञापन सौंपकर मांग की है कि दर्जनों गांवों के किसानों की फसलें विद्युत आपूर्ति सुचारू रूप से न होने के कारण सूख गई हैं, बर्बाद हो गई हैं। ज्ञापन सौंपते समय सैकड़ों की संख्या में क्षेत्रीय किसान मौजूद रहे। किसान नेता डॉक्टर रवि नागर ने बताया कि पिछले लगभग एक महीने से ट्रांसफार्मर खराब होने के कारण दो लाइनों का लोड एक ही लाइन पर कर दिया है। कई बार शिकायत करने के पश्चात भी बिजली विभाग के अधिकारियों ने किसानों की बात पर ध्यान नहीं दिया, जिसके कारण धान आदि की फसलें सिंचाई न होने के कारण बर्बाद हो गई हैं। उन्होंने मांग की है कि तीन दिन के अंदर प्रभावित क्षेत्रों की विद्युत आपूर्ति सुचारू की जाए, अन्यथा किसान एकता संघ जनहित एवं किसान हित में धरना प्रदर्शन करने के लिए मजबूर होगा, जिसकी समस्त जिम्मेदारी शासन प्रशासन की होगी। ज्ञापन सौंपने वालों में मुख्य रूप से युवा प्रदेश अध्यक्ष परांजेश शर्मा, मंडल महासचिव नामी शरण यादव, युवा मंडल प्रभारी यशवीर यादव, तहसील अध्यक्ष रणवीर सिंह, जिला सचिव घनश्याम गुर्जर, जिला मीडिया प्रभारी पंडित शुभम शर्मा, जिला उपाध्यक्ष नरेश पाल सिंह, अमरपाल, श्यामपाल गुर्जर आदि बड़ी संख्या में क्षेत्रीय किसान उपस्थित रहे। मंडलायुक्त सेल्वा कुमारी जे ने स्मार्ट सिटी के नोडल अधिकारी को निर्देश दिए कि अर्बन हाट में स्मार्ट सिटी के अंतर्गत किए जा रहे कार्यों को शीघ्र प्रगति में लाया जाए। उन्होंने यह भी निर्देश दिए कि अर्बन हाट में डिजाइन का कार्य दो दिन के अंदर पूर्ण किया जाए। उन्होंने कहा कि स्मार्ट सिटी के अंतर्गत किए जा रहे कार्यों को समयांतर्गत पूर्ण किया जाए। मंडलायुक्त आज कमिश्नरी सभागार में स्मार्ट सिटी योजना अंतर्गत किए जा रहे विकास कार्यों की प्रगति समीक्षा बैठक की अध्यक्षता कर रही थी। बैठक में नगर आयुक्त निधि गुप्ता वत्स, स्मार्ट सिटी के नोडल अधिकारी सुशील सक्सेना, सहायक अभियंता, कार्यदायी संस्था सहित अन्य संबंधित अधिकारी उपस्थित रहे। मंडलायुक्त सेल्वा कुमारी जे ने कार्यदायी संस्थाओं को निर्देश दिए कि स्मार्ट सिटी के अंतर्गत किए जा रहे कार्यों में नियमानुसार अच्छी क्वालिटी का सामग्री का उपयोग किया जाना चाहिए और किसी भी प्रकार की शिथिलता न बरती जाए। उन्होंने स्मार्ट सिटी योजना के अंतर्गत पुराने रोडवेज बस स्टेशन तथा इज्जत नगर बस स्टेशन में सी लॉन बनाने हेतु नोडल अधिकारी को निर्देश दिए कि एआरएम रोडवेज को समन्वय बनाकर भूमि चयनित की जाए। उन्होंने कहा कि सी लॉन बनने से महिलाओं को बैठने का स्थान मिल सकेगा। उन्होंने आयुक्त से कहा कि मलिन बस्तियों में जहां पर शौचालय नहीं है, ऐसी मलिन बस्तियों में शौचालय बनाए जाने के लिए भूमि चयनित की जाए, जिससे वहां रहने वाले लोगों को शौचालय की सुविधा मिल सके। जिलाधिकारी शिवाकांत द्विवेदी ने कहा कि जिन जगहों पर शोभा यात्रा के रास्तों पर बिजली के तार लटक रहे हैं तथा जल भराव की समस्या है, उसे तत्काल सही कराने से संबंधित अधिकारियों को निर्देश दिए। उन्होंने बैठक में उपस्थित लोगों को त्योहार शांतिपूर्ण ढंग से मनाने के निर्देश दिए। जिलाधिकारी शिवाकांत द्विवेदी आज पुलिस लाइन के रविंद्रालय सभागार में आगामी पर्व श्री कृष्ण जन्माष्टमी के संबंध में शांति व्यवस्था बैठक की अध्यक्षता कर रहे थे। बैठक में वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक सत्यार्थ अनिरुद्ध पंकज, अपर जिलाधिकारी प्रशासन ऋतु पुनिया, एसपी आर्य राजकुमार अग्रवाल, समस्त उप जिलाधिकारी सहित अन्य संबंधित अधिकारी उपस्थित रहे। जिलाधिकारी शिवाकांत द्विवेदी ने सभी संबंधित अधिकारियों को निर्देश दिए कि श्री कृष्ण जन्माष्टमी के अवसर पर जो भी शोभा यात्रा निकाली जाए, शोभा यात्रा में किसी भी शरारती तत्वों को शामिल न किया जाए। उन्होंने कहा कि शोभा यात्रा में जो शामिल हो वह शराब अथवा किसी नशीले पदार्थ का सेवन न करें। उन्होंने समस्त संबंधित अधिकारियों को निर्देश दिए कि साफ सफाई, विद्युत, जलापूर्ति आदि के कार्यों में किसी भी प्रकार की शिथिलता न बरती जाए। उन्होंने समस्त उप जिलाधिकारियों को निर्देश दिए कि श्री कृष्ण जन्माष्टमी के कार्यक्रम का अपने अपने क्षेत्र में विशेष ध्यान रखा जाए।